अगर आप अंडे खाने के शौकीन हैं तो ये मैगी की रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ श्वेता। आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Satya Shweta Kitchen में। तो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Egg Maggie Masala की बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी। मैगी को और भी टेस्टी और हेल्दी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है थोड़ी सी वेजिटेबल्स का। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी। तो यहाँ पर Egg Maggie Masala बनाने के लिए मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से रफली लंबाई में काट लिया है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, थोड़े से मटर, गाजर, स्वीट कॉर्न और एक शिमला मिर्च को इस तरह से चौकोर टुकड़ों में काट लिया है। दो मैगी के पैकेट लिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं मैगी को बनाने का प्रोसेस। गैस को मैंने मीडियम फ्लेम पे ऑन कर लिया है। इसमें जाएगा दो से ढाई कप पानी। तो अगर आपको मैगी गीली खानी पसंद है तो इसमें थोड़ा सा पानी आप और ऐड कर सकते हैं। पानी की क्वांटिटी यहाँ आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लें, जैसी मैगी खाना आप पसंद करते हैं। पानी में अच्छी तरह से बॉईल आ जाए तो मैगी को इस तरह से दो टुकड़ों में हाथों से तोड़ के पानी में ऐड कर दें और 90 परसेंट तक मैगी को बॉईल होने दें। बीच बीच में फॉक की मदद से इस तरह से चलाते रहें। तो यहाँ पे हमें मैगी को बॉईल करते वक्त मसालों का यूज़ नहीं करना है, मसाले का यूज़ हम बाद में करेंगे। तो मैगी को एक बार चेक कर लेंगे, अगर मैगी अच्छी तरह से बॉईल हो जाए तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैगी ठीक से बॉईल हो चुकी है, इससे ज़्यादा बॉईल हमें इसे नहीं करना है। एक लिड से कवर करके मैगी को साइड रख देंगे और चलते हैं मैगी को बनाने के आगे के प्रोसेस में। गैस को मीडियम फ्लेम पे ऑन कर लेंगे और एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में एक टेबलस्पून कुकिंग ऑयल जाएगा और इसमें जाएंगे ये रफली कटे हुए प्याज। प्याज को गोल्डन ब्राउन या फिर कलर चेंज होने तक अच्छी तरह से भून लेंगे। प्याज को भूनते वक्त लगातार चलाते रहें ताकि चारों तरफ से एक जैसा कलर आए। अब इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए गाजर, चौकोर टुकड़ों में कटी हुई शिमला मिर्च और ये मैंने लिया है थोड़ा सा हरा मटर। यहाँ पे मैंने फ्रोज़न मटर का यूज़ किया है। सभी चीज़ों को डाल के एक मिनट के लिए भुनने देंगे। यहाँ पे आप चाहें तो और भी अपनी पसंद की सब्जियाँ ऐड कर सकते हैं, जैसे कि ब्रोकली, गोभी और बीन्स का भी यूज़ कर सकते हैं। एक टेबलस्पून भर के जाएगी इसमें स्वीट कॉर्न। स्वीट कॉर्न का भी इसमें बहुत अच्छा मीठा मीठा सा टेस्ट आता है। एक बार वापस से सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे सब्जियों को हमें ओवर कुक नहीं करना है, बस हल्का सा हमें उनका कच्चापन दूर करना है। अब इसमें डाला है एक मैंने मीडियम साइज़ का कटा हुआ टमाटर। टमाटर के साथ थोड़ा सा नमक और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। सभी चीज़ों को डाल के वापस से एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और लिड से कवर कर देंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाए। दो मिनट बाद लिड हटा के वापस से सभी चीज़ों को एक बार चला देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे टमाटर अच्छी तरह से गल तो गया है लेकिन भुना नहीं है। दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे टमाटर को अच्छी तरह से भून लेंगे। इस भुने हुए टमाटर का मैगी में बहुत ही मज़ेदार टेस्ट आएगा। Maggie Masala ऐड करेंगे और ठीक से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद दो अंडों को इसमें तोड़ के डालेंगे।
तो यहाँ पे अंडों को हमें बहुत ज़्यादा चलाना नहीं है, बस हल्का सा हमें इनको सब्ज़ी के साथ मिक्स करना है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे बॉईल की हुई मैगी। मैगी डाल के अच्छी तरह से हल्के हाथों से हम इसको मिक्स कर लेंगे ताकि मैगी ना हर तरफ से अच्छी तरह से अंडे से कोट हो जाए। तो ये मैगी बहुत ही टेस्टी लगती है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें। अगर आपको इतनी ड्राई मैगी खाना पसंद ना हो तो मैगी बॉईल करते वक्त उसमें एक कप पानी एक्स्ट्रा डाल दें। और सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा अमूल बटर और वापस से एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। लिड से कवर करके पाँच मिनट के लिए मैगी को ऐसे ही छोड़ देंगे और उसके बाद सर्व करेंगे। और लीजिए तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी और यमी egg Maggie Masala. अगर आप एग खाना पसंद करते हैं तो मेरे कहने से ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगी। और अगर आप एग नहीं खाते हैं तो एग वाले पार्ट को स्किप कर दें। ये रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।